अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज जिस टॉपिक को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो टाइप्स ऑफ लिटरेचर में एक और जॉनरा है जिसका नाम है इमेजिनरी। और इमेजिनरी के अंदर एक्चुअली तमाम की तमाम नॉन फिक्शन कहानियाँ आती हैं। और क्या है इमेजिनरी, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसको आज हम स्टडी करते हैं और इसको हम पढ़ते हैं कि इसको हमने कैसे शुरू करना है। सो, आप कोई भी कहानी पढ़ें, बच्चे कोई भी कहानी पढ़ें, बुनियादी तौर पे कहानी के अंदर जो मुख्तलिफ नरेशन होती है हम उसकी सेंस मेकिंग करते हैं, मीनिंग मेकिंग करते हैं। और ये हमारा कॉग्निटिव प्रोसेस है, इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है। और जो हम दिमाग में सोच रहे होते हैं कि कहानी में ये कैरेक्टर्स कैसे चल रहे हैं या ये कैसे एंड अप होंगे या इस कहानी में क्या मीनिंग है, आपको कोई कैरेक्टर क्यों पसंद आता है, क्यों नापसंद आता है, कोई सीन आपका फेवरेट सीन क्यों होता है और वही सीन किसी और का फेवरेट सीन क्यों नहीं होता। सो इसकी बहुत अहम वजह ये होती है कि जब दो लोग एक कहानी पढ़ते हैं तो एक्चुअली वो मुख्तलिफ़ किस्म के मीनिंग पे पहुंचते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के कॉन्क्लूजन पे पहुंचते हैं। तो कहानियाँ पढ़ना actually it is a central to our meaning making process. Number two, जब हम इमेजिनरी फिक्शन पढ़ते हैं तो ये इनकरेज करता है हमें और बच्चों को स्पेशली कि वो मुख्तलिफ़ किस्म की पॉसिबिलिटीज़ के बारे में सोचें कि क्या हो सकता था, क्या नहीं हो सकता था। और उनका जो कॉग्निटिव और इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है वो इमेजिनरी कहानी में ना सिर्फ ऑथर के साथ साथ चलता है बल्कि वो मुख्तलिफ़ कंक्लूजन्स पे पहुंच सकता है। सो इमेजिनरी कहानी बच्चों की कॉग्निटिव डेवलपमेंट में, उनकी ब्रेन डेवलपमेंट में बहुत हेल्प आउट करती हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारे सामने आती है वो ये आती है कि जब भी कोई ऑथर कोई कहानी लिखता है तो बुनियादी तौर पे उसके अपनी लाइफ एक्सपीरियंसेस होते हैं। सेम वे अगर वो इमेजिनरी लिखता है तो अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस को इमेजिनेशन के साथ जोड़ के उन्हीं को एक इंटरेस्टिंग तरीके से नरेट करता है। जब बच्चे फिक्शंस को और इमेजिनरी कहानियों को पढ़ते हैं तो उनके लिए बहुत आसान होता है कि वो समझ सकें कि खुशी क्या है, गम क्या है, डायलेमास क्या है, और वो उनके साथ ईज़िली कनेक्ट हो सकते हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारे सामने आती है वो ये आती है कि बच्चे जब इमेजिनरी और फिक्शनल स्टोरीज़ पढ़ते हैं तो वो प्रेडिक्शंस करते हैं, वो इन्फर कर सकते हैं, वो तस्वीरों को देखते हुए आ, ये बता सकते हैं कि अगले सीन में क्या होने वाला है, या आ, इन तस्वीरों में कुछ ऐसी चीज़ भी दी गई है जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं पहले, जो कि एक्चुअली टेक्स्ट के अंदर मौजूद नहीं है। तो उनकी इन्फ्लुएंसेस बेहतर होती चली जाती हैं। हमारे पास न्यूरो साइंटिफिक और साइकोलॉजिकल जो थ्योरीज हैं और स्टडीज़ हैं वो ये बताती हैं कि चाहे आपकी किताबें फैंटेसी हों, पिक्चर बुक्स हों, फेरी टेल्स हों, रियलिस्टिक हों, हिस्टोरिकल बुक्स हों या कोई भी इमेजिनरी बुक्स हों, वो बुनियादी तौर पे बच्चों को समझने में मदद देती हैं। क्या समझने में कि वो ख़ुद कौन है, वो क्या हैं, उनकी ख्वाहिशात क्या हैं, उनके ख्वाब क्या हैं, दूसरों के ख्वाब क्या हैं, कैसे उनके और दूसरों के ख्वाब एक जैसे हैं, और वो ये बेहतर तरीके से लार्जर वर्ल्ड को, उसकी रियलिटी को, लोगों के कनेक्शन को समझ सकते हैं। जब हम कंपेयर करते हैं इमेजिनरी को दूसरे जॉनरा से तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि हम इमेजिनरी और फिक्शन पढ़ाते हुए बच्चों को ईजिली एम्पथी डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि इमेजिनरी स्टोरीज़ बहुत पिक्टोरियल इंटरेस्टिंग बुक्स होती हैं और वो एक ऐसी किताबें होती हैं जो आपको फैंटेसी और इमेजिनेटिव वर्ल्ड में ले जाती हैं, जो कि बहुत सी चीज़ें रियल आपको नज़र नहीं आ रही होती या उस तरह नज़र नहीं आ रही होती, तो वो आपका कनेक्शन बहुत ईजिली बना लेती हैं और आपकी एम्पथी जो है उसको डेवलप करने में बहुत ही मदद देती हैं। आपका जब हम इमेजिनरी की कहानियाँ पढ़ते हैं तो हमें बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ का पता चलता है। वो ये पता चलता है कि जो हम स्टीरियोटाइप चीज़ों के बारे में समझते हैं कि चीज़ें ऐसे होती हैं या फैक्ट्स के अंदर ऐसे होती हैं या रियल लाइफ में सिर्फ चीज़ों के चलने का ये पैटर्न है, वो टूट जाता है। सो इमेजिनरी पढ़ने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि वो आपकी स्टीरियोटाइप पैटर्न्स को और स्टीरियोटाइप परसेप्शंस को तोड़ देता है। जब हमारी स्टीरियोटाइप परसेप्शन किसी भी रियलिटी के बारे में टूट जाती है या किसी भी इंफॉर्मेशन के बारे में, तो एक्चुअली हमारी इंफॉर्मेशन में गैप्स आ जाते हैं। और यहाँ क्या होता है, इन गैप्स को फिल करने के लिए हम सोचते हैं कि ये ऐसा कैसे हो सकता है, ये ऐसा क्यों हुआ, और वहाँ से हमें समझ आती है कि एक्चुअली राइटर की इंटेंशन क्या है, उसकी मोटिवेशन क्या है, वो हमें क्या मैसेज देना चाह रहा है, जो कि अंडर द लाइंस है, जो कि ना वाइट है, जो कि ना ब्लैक है, but it's a grey line. So अगली इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आती है कि अर्ली चाइल्डहुड की क्लास का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इमेजिनरी स्टोरीज़, और नॉन फिक्शन और फिक्शन बोथ स्टोरीज़ आते हैं। सो, इसका अहम वजह यह है कि हम फिक्शनरी स्टोरीज़ क्यों डालते हैं या इमेजिनरी स्टोरीज़ क्यों डालते हैं, क्योंकि इमेजिनरी स्टोरीज़ जो हैं वो बिल्टअप ही की जाती हैं कि वो इंटेलेक्चुअली थॉट प्रोवोकिंग हो। और वो चीज़ें क्योंकि हमें नज़र नहीं आती, वो आम रियलिटीज़ नहीं होती, वो एक एक्स्ट्रा रियलिटीज़ होती हैं, वो हमारी इमेजिनेशन की दुनिया होती हैं, तो उसके अंदर हमारा थॉट प्रोवोकिंग होना बहुत ही ज़रूरी है। वो खुद ब खुद ही हमें इस दुनिया से उस दुनिया तक ले जाती हैं और वहाँ पे हमारा थॉट प्रोसेस डिफरेंट होता है। क्या चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको क्रिएटिव होने से रोक सकती हैं? इमेजिनरी और फिक्शन स्टोरीज़ का सबसे इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन ये है कि जब आप सोचते हैं और आप मेंटली विजुअलाइज करते हैं उन चीज़ों को जो कि एक्चुअली परसिस्ट नहीं करती और उनको समझने की कोशिश करते हैं, राइटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू को समझने की कोशिश करते हैं, ये तमाम चीज़ें हायर ऑर्डर कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैं। आप क्या चीज़ें इसके रास्ते में आती हैं और ये रास्ता हमें कहाँ लेके जाता है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कंट्राइव्ड रीडिंग मटीरियल, जो कि बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड हो, जिसके अंदर स्पेसिफिक वोकेबलरी हो और स्पेसिफिक सिंटेक्स हो, यानी जुमलों को एक्सप्रेस करने का एक स्पेसिफिक स्ट्रिक्ट, सिंपल और नॉन इमोशनल ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स मौजूद हों। आ, ये स्ट्रक्चर बुनियादी तौर पे बच्चों की लैंग्वेज डेवलपमेंट के ऊपर भी फोकस नहीं करते और उनको इतनी ज़्यादा लैंग्वेज डेवलपमेंट में हेल्प आउट नहीं करते जब तक कि बच्चे नेचुरली।
कहानी से कनेक्ट नहीं होते, जब तक कहानी का फ़्लो नेचुरल नहीं होता, जब तक वो कहानी खुद से चूज़ नहीं करते, जब तक कहानी जो है उनकी ज़बान, उनकी ग्रामर, उनकी स्पोकन स्किल्स के साथ मैच नहीं करती। सो बुनियादी तौर पर इस किस्म की कहानियाँ और बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट कर देना कि ये चीज़ें अर्ली चाइल्डहुड क्लासरूम में होनी चाहिए लिटरेचर में और ये नहीं होनी चाहिए, उसका एक बहुत बड़ा नुकसान ये हो जाता है कि बच्चों की क्रिएटिव इमेजिनेशन जो है उसको रास्ता नहीं मिलता ग्रो करने का, और उनकी आहिस्ते आहिस्ते जो क्रिएटिव पार्टिसिपेशन है वो भी कम होती चली जाती है। हमारा ख्याल ये होता है कि इससे बच्चों की उर्दू, इंग्लिश या पंजाबी या अरबी अच्छी होगी, जबकि उससे उनकी वो लैंग्वेज डेवलपमेंट नहीं होती जो कि एक नेचुरल लैंग्वेज से होती है, एक नेचुरल क्यूरोसिटी से होती है और एक, एक इमेजिनेटिव प्रोसेस से हो सकती है।